गुड़नखंड प्रमे यदि X बराबर A बहुपत का एक ऐसा शुन्यक है जिसके लिए शेशफल F of A बराबर 0 तब X-A F of X का एक गुड़नखंड होता है चलिए हम इस प्रमे को सिद्ध करते हैं इसके लिए हम उपत्ति लेंगे हम जानते हैं कि भाज्य भाजक भागफल एवं शेशफल के संबंद को निम्न लिखित रूप में लिखा जा सकता है निम्न लिखित रूप में लिखा जाता है क्या है संबंद भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेशफल अब यदि हम यहाँ पर प्रमे को देखें तो हम कह रहे हैं कि F of X में हमें भाग देना है X माइनस A का तो भाज्य क्या हुआ F of X भाजक है X माइनस A भागफल X का कोई दूसरा बहुपद होगा तो उसे हम ले लेते हैं Q of X और शेशफल भी X का कोई बहुपद होगा इसे ले लेते हैं R of X चलिए आगे देखते हैं शेशफल प्रमे से हमने देखा था कि यदि किसी बहुपद F of X को X माइनस A से भाग दिया जाए तो शेशफल F of A होता है हम कह सकते हैं कि शेशफल प्रमे से हमें मालूम है कि यदि F of X को X माइनस A से भाग दिया जाए तो शेशफल F of A होता है तो हमने जो संबन लिखा है उसमें हम लिख सकते हैं अब यहाँ पर फिर से कि F of X बराबर X माइनस A गुनेत Q of X और जो हमने शेशफल R of X लिया था चूंकि हमने यह देखा कि जब हम X माइनस A से भाग देते हैं तो शेशफल F of A मिलता है तो हम इसके स्थान पर यहाँ लिख सकते हैं F of A यह हमने कहां से निर्ड़ निकाला है शेशफल प्रमे से चलिए अब गुरंखन प्रमे में यह दिया गया है की शेशफल जो है वो क्या है शून्य है तो अब हम इसके स्थान पर रखेंगे शून्य यानि कि अब यदि शेशफल जो कि हमारे प्रमे के कथन में कहा गया है कि यदि शेश्वल जो है f of a बराबर 0 हो जाए तो अब हमें यह संबन किस प्रकार प्राप्त होगा f of x बराबर x minus a कुनित q of x धन f of a के स्थान पर 0 यानि कि हमें मिला f of x बराबर x minus a और q of x तो इससे हमें इसपश्ट हो रहा है कि f of x का x minus a जो है वो एक क्या है गुड़न खंड है तो हम लिख सकते हैं इसपश्ट तह इसपश्ट तह है x minus a f of x का एक गुड़न खंड हुआ इस प्रकार्य प्रमे सिद्ध हुआ गुड़न खंड प्रमे का विलों कथन यदि x minus a बहुपद f of x का एक गुड़न खंड है तब शेश्ट फल 0 होता है चलिए इस प्रमे को हम सिद्ध करते हैं उपपत्ती चूंकि x minus a बहुपद f of x का एक गुड़न खंड है अर्थाथ x बराबर a f of x का एक शून खंड है अब चूंकि हमने कहा कि f of x का x minus a जो है वो एक गुड़न खंड है प्रमे में बताया गया है कि f of x का एक गुड़न खंड जो है वो है x minus a तो हम f of x को लिख सकते हैं उसके गुड़न खंड जो है x minus a और जो उसके अन्य गुड़न खंड होंगे वो भी x का ही कोई बहुपद होगा तो हम उसे ले लेते हैं q of x तो इस प्रकार f of x को लिखा जा सकता है x minus a गुड़न अन्य बहुपद x का जिसे हम ले रहें q of x के रूप में अब x बराबर a रखने पर इस सम्बंद में हम f में f of x में x के स्थान पर रख दें a तो मिलेगा f of a यहाँ पर x के स्थान पर a a रिन a और पुना q of a इससे हल करने पर मिलेगा f of a बराबर a रिन a जिससे हमें प्राप्त होगा 0 गुणेत q of a तो हमें क्या मिला f of a बराबर 0 इससे हमें प्राप्त हुआ f of a बराबर 0 याने कि जब f of x का एक गुड़न खन x माइनस a हो तो शेशवल हमें क्या प्राप्त हो रहा है 0 इससे लिख लेते हम इस पश्ट तह x माइनस a बहुपद f of x का गुड़न खन्ड हो हो तब शेशवल f of a 0 होता है इस प्रकारिया प्रमे सिध्ध हुआ यदि किसी बहुपद के दो गुड़न खन x रिन a और x रिन b हो तब f of x बराबर कोश्टक में x रिन a गुड़न खन्ड कोश्टक में x रिन b गुड़न खन्ड q of x होगा यदि किसी बहुपद के तीन गुड़न खन्ड x रिन a, x रिन b और x रिन c हो तब f of x बराबर कोश्टक में x रिन a गुड़न खन्ड कोश्टक में x रिन b गुड़न कोश्टक में x रिन c गुड़न q of x होगा कोई भाजक भाज्य बहुपत का गुणनखन है अत्वा नहीं हम यह भाग किये भी नहीं गुणनखन प्रमे की मदद से बता सकते हैं आगे दिये गए उधारनों में आप गुणनखन प्रमे की उप्योगिता को समझ सकेंगे